अपने बाप को देखा? Life is a race. If you don't run fast, you'll be like a broken अंडा।
हाँ तो भैया, आप सभी दोस्तों को सबसे पहले तो मेरा लंबा सा नमस्कार और अब साक्षात्कार। तो जरा हमारी इस बात पर ध्यान दीजिए और प्लास्टिक की चप्पल पहन लीजिए, क्योंकि आगे हम जो बताने वाले हैं हो सकता है कि उससे आपको शोक की जगह बिजली वाला शॉट लग जाए, माथे पर चोट लग जाए, जिससे कि आपकी टिकट कट जाए, आप नरकवासी हो जाए और हमें फांसी हो जाए, है कि नहीं?
अरे यार ऐसा कैसे?
<laughs> जी हाँ, हो सकता है मोदी जी कुछ भी हो सकता है, इसलिए चप्पल में पैर और दिमाग में गेयर डाल दीजिए और हम जो कहना चाहते हैं उसे बड़ी शालीनता से कालीन पर बैठकर सुने या खड़े होकर सुने, आपकी मर्जी है, लेकिन सुने जरूर। तो लगभग दो दिन पहले यूट्यूब पर 3 इडियट का प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक वीडियो अपलोड हुई थी, जो कि दो ही दिन में 90 मिलियन व्यूज भी क्रॉस कर चुकी है। पता नहीं आगे कहां तक जाएगी। उल्टा से देख देख कर मेरे को टेंशन हो रही है कि इतनी मेहनत और इतनी लगन के बावजूद भी हम दूसरी पंक्ति पर पैर नहीं रख पा रहे हैं और ये लोग ये लोग तो पंक्तियों को ही नया बनाते जा रहे हैं, हैं? वैसे इस भयानक वीडियो के बारे में आपको तो पता चल ही गया होगा, लेकिन एक पता फिर भी नहीं चला होगा कि एक्चुअली में ये सब मामला क्या है, माजरा क्या है बे। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या मेरे को उसके बारे में पता होगा? अरे भाऊ, मेरे को मेरे कच्चे और बच्चे याद नहीं रहते तो उसके बारे में तो क्या घंटा ही याद रहेगा, हैं? पर कोई नहीं, अब आप हमारी जनता हैं तो कोशिश करना तो बनता है। तो आइए जरा उसी पर गौर फरमाते हैं और आपको अच्छे से बताते हैं। तो इस वीडियो में अपने को वही 3 इडियट वाले चंगू मंगू दोस्त देखने को मिले हैं, जिन्होंने कि वायरस की जिंदगी से वायरस को काट काट कर रस रस छोड़ दिया था, जो कि सपना 11 का प्रमोशन भी उस वीडियो में कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच वो कुछ ऐसी बातें भी उस वीडियो में बोल दे रहे हैं कि पब्लिक को मामला <laughs> जी हाँ, और जिससे कि ये जाहिर भी है कि ये लोग 3 इडियट मूवी का सीक्वल बनाने की तो तैयारी नहीं कर रहे हैं, वो भी हमें बिना बताए हैं।
अमेरिका का दलाल बहन।
बाकी अभी इसके बारे में कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। वैसे भी ओरिजिनल मूवी के डायरेक्टर राजकुमार हिरानी साहब फिलहाल एसआरके के साथ अपनी जवानी बिखेर रहे हैं, मगर इस एड के बाद करीना ने भी इस पर कुछ इस तरीके से रिएक्ट किया है कि जैसे उन्हें भी इसके बारे में घंटा कुछ नहीं पता। साथ ही बमन ईरानी और चतुर चचा की चतुराई भी इससे कोसों दूर है, मतलब कि उन्हें भी इसके बारे में कुछ आइडिया नहीं है। तो बॉस उस हिसाब से ज्यादा चांस तो यही है कि ये सिर्फ एडवर्टाइज है, फिल्म की अनाउंसमेंट नहीं। बाकी ठीक इसी तरह ये तीनों कुछ टाइम पहले भी शरमन जोशी की फिल्म कॉन्ग्रेचुलेशन के टाइम पर दिखे थे, तो अभी तो ज्यादा कुछ नहीं कह सकते। बाकी जैसे ही कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट आती है तो हम तुम्हें फटाक से इसी चैनल पर वीडियो बना के बता देंगे। तो उसके लिए तुम इस चैनल को अभी, जी हाँ अभी तुरंत से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को टन्न से बजा दो। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।